दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं एक कमाल की मर्डर मिस्ट्री मूवी को, जिसका नाम है Forensic. अब आप वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। हम चलिए कहानी शुरू करते हैं। तो मूवी की शुरुआत में हम एक लड़के को देखते हैं, जो एक फैमिली को जन्मदिन मनाते हुए देख रहा था। तब जिस लड़की का जन्मदिन होता है, उसका पिता उसे देख लेता है और तब लड़की का पिता उस लड़के को दूसरे रूम में ले जाकर बहुत मारता है। यहाँ हमें पता चलता है कि ये लड़का तो इसी आदमी का बेटा है और आज जिसका जन्मदिन है, वो इसकी बहन है। अब ये आदमी अपनी बेटी से तो बहुत प्यार करता था, लेकिन अपने बेटे से उतनी ही ज़्यादा नफरत, क्योंकि इसके पैदा होते ही उसकी माँ की मौत हो चुकी थी और उस दिन से ये आदमी अपने बेटे से नफरत करने लगा था। खैर, अब थोड़ी देर बाद रात में जब सब सो जाते हैं, तब वो लड़का एक चाकू लेकर रूम में जाता है और ये सीन यहीं पर कट होता है। फिर हमें कुछ साल बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ हम Forensic एक्सपर्ट जॉनी को देखते हैं और यहाँ एक औरत का मर्डर हुआ था। अब जॉनी क्राइम सीन की जाँच करता है और उसे पता चल जाता है कि औरत का मर्डर उसके ही पति ने किया है, वो भी उसके टूथपेस्ट में जहर मिलाकर। यहाँ सीन कट होता है और हम मसूरी में अनाया नाम की एक बच्ची को देखते हैं, जो एक दूसरी बच्ची को देख रही होती है। इस बच्ची का आज जन्मदिन था, इसलिए बच्ची अनाया के पास आती है और उसे एक टॉफी देती है और ये सीन भी यही कट होता है। अब अगले दिन हमें मेघा नाम की एक इंस्पेक्टर को दिखाया जाता है, जिसे एक छोटी बच्चे की मर्डर की खबर मिलती है। खबर मिलते ही मेघा तुरंत क्राइम सीन पर पहुँच जाती है, जहाँ हम देखते हैं कि ये लाश तो उसी लड़की की थी जिसका कल जन्मदिन था। यहाँ बच्चे की आँखें खुली हुई थी और उसे बहुत ही बेरहमी से मारा गया था। इस बच्ची का नाम था जैनी। अब कांस्टेबल मेघा को बताता है कि लाश सबसे पहले जस्सू पहाड़ी नाम के आदमी ने देखी थी, लेकिन वो तो अब भाग गया है। इस पर मेघा कांस्टेबल से उस आदमी को ढूँढने के लिए कहती है और फिर अपने घर आ जाती है, जहाँ हम देखते कि अनाया मेघा की ही भांजी है। खैर, अब आगे मेघा का सीनियर ऑफिसर वी के सिंह ये केस मेघा को सौंप देता है और उसे बताता है कि उसने इस केस में एक एक्सपर्ट को शामिल किया है, जिसका नाम जॉनी खन्ना है। पर मेघा तो जॉनी के साथ काम करना नहीं चाहती थी। दरअसल मेघा और जॉनी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड थे, लेकिन इनका ब्रेकअप हो गया था और इनके अलग होने का कारण जॉनी का बड़ा भाई और मेघा की बड़ी बहन थी। हमें पता चलता है कि जॉनी का बड़ा भाई और मेघा की बहन दोनों हस्बैंड वाइफ थे और उनकी दो बच्चियाँ थी, जिसमें से एक की एक्सीडेंट में मौत हो गई थी और अपनी बच्ची के जाने से मेघा की बहन काफ़ी टूट चुकी थी। वो ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाई और फिर उसने अपनी जान दे दी। अब इसी हादसे के कारण ही मेघा ने अनाया की कस्टडी छीन ली थी, क्योंकि मेघा अपनी बहन और उसके बेटे की मौत का जिम्मेदार अपने जीजा अभय को मानती थी। उसे लगता था कि अभय एक गैर जिम्मेदार इंसान है और इसी की वजह से जॉनी और मेघा के बीच भी झगड़े होने लगे थे और फिर ये दोनों भी अलग हो गए। खैर, अब प्रेजेंट में मेघा क्राइम इन्वेस्टिगेशन करने के लिए चर्च में जाती है, जहां जैनी अपना जन्मदिन मना रही थी। मेघा चर्च के सीसीटीवी कैमरे को चेक करती है और वो अनाया को जैनी के साथ देखती है। ये देखकर तो मेघा शॉक्ड हो जाती है, लेकिन वो किसी को इसके बारे में कुछ भी नहीं कहती। फिर वो देखते हैं कि बर्थडे सेलिब्रेट करने के बाद सभी लोग चर्च से चले जाते हैं, लेकिन जैनी अपनी वाटर बॉटल चर्च के अंदर ही भूल गई थी, इसलिए वो वापस चर्च में आती है। और जब जैनी चर्च में अकेली थी तभी वहाँ कोई आता है। जैनी उसे देखकर हाय भी कहती है और फिर वो उसके साथ कहीं चली जाती है। हालांकि सीसीटीवी कैमरा में उस इंसान का चेहरा नजर नहीं आता। खैर अब मेघा अकेले में अनाया से चर्च जाने का कारण पूछती है तो अनाया कहते कि वो तो सिर्फ वहाँ गाना सुनने के लिए गई थी, जिसके बाद वो सीधा अपने स्कूल चली गई थी। फिर इस क्राइम को इन्वेस्टिगेशन करने के लिए जॉनी भी वहाँ आ जाता है और मेघा जॉनी को देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं थी। तब जॉनी क्राइम सीन पर मिले एविडेंस को चेक करता है और फिर उन्हें एविडेंस के तौर पर रख लेता है। फिर वो चर्च में जाकर भी इन्वेस्टिगेशन करता है और अब पूरी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद जॉनी मेघा को बताता है कि जैनी की पीठ पर चाकू से कई बार हमला किया गया था और जिस एंगल से जैनी पर चाकू से वार किया गया उसे देखकर तो लगता है कि किलर लेफ्टी है। आगे जॉनी और मेघा चर्च जाते हैं, जहां जॉनी मेघा को बताता है कि जैनी चर्च से निकलकर इसी रास्ते से जंगल की तरफ गई थी। तब जंगल में उन्हें वहां एक टनल मिलता है और जॉनी मेघा को बताता है कि जैनी इसी टनल से होकर गई होगी, क्योंकि जब जॉनी ने पुलिस द्वारा दिए गए एविडेंस की जांच की थी तो उसे जैनी के फ्रॉक में टनल के सीवेज वाटर के ट्रेसेस मिले थे। साथ ही जॉनी बताता है कि जो भी जैनी को अपने साथ ले गया था उसकी हाइट चार फुट थी, क्योंकि टनल की हाइट भी केवल चार फुट है, यानी चार फुट से ज्यादा बड़ा कोई भी इंसान इस टनल को पार नहीं कर सकता। और उस किलर ने जैनी को दीवार के उस पार फेंकने की कोशिश भी की थी, लेकिन हाइट छोटी होने के कारण वो फेंक नहीं पाया, जिस वजह से जैनी का सर उस दीवार से टकराया, जिससे बॉडी नीचे गिर गई और किलर बॉडी को वहीं छोड़कर चला गया। अब ये सुनने के बाद मेघा को याद आता है कि उसे सीसीटीवी कैमरा में एक बोना आदमी तो दिखा था जो कि चर्च की साफ सफाई करता है और उसकी हाइट भी कम से कम चार फुट तो होगी, इसलिए मेघा शक के तौर पर उसे अरेस्ट कर लेती है और इस आदमी का नाम चार्ली था। फिर मेघा चार्ली से पूछताछ करती है, लेकिन चार्ली कहता है कि मैंने किसी को नहीं मारा और वो बताता है कि जिस दिन जैनी का मर्डर हुआ था वो उस दिन अपना काम खत्म करके अपने घर जल्दी चला गया था। लेकिन मेघा को चार्ली की बातों पर जरा भी यकीन नहीं होता, क्योंकि चार्ली भी लेफ्ट हैंडेड था। हालांकि उसके पास कोई प्रूफ नहीं था कि चार्ली ने ही जैनी को मारा है। खैर इधर हम देखते कि अनाया एक रंजना नाम की साइकेट्रिस्ट के पास थेरेपी सेशन के लिए आती है। दरअसल अपनी माँ और बहन की मौत के बाद से वो काफी उदास रहने लगी थी। साथ ही अनाया को मिर्गी के दौरे भी आते थे, इसलिए मेघा उसे थेरेपी दिलवा रही थी। खैर अब थेरेपी सेशन खत्म होने के बाद मेघा वहाँ अनाया को लेने आती है, जहाँ वो रंजना के घर पर एक आदमी को देखती है। मेघा रंजना से उस आदमी के बारे में पूछती है तो रंजना बताती है कि उसका नाम राजीव है और उसका एक महीने पहले ही कैंसर रिलैप्स हुआ है, जिसके कारण उन्हें काउंसलिंग की जरूरत पड़ती है और उनका इस दुनिया में कोई भी नहीं है, इसलिए वो मेरे साथ ही मेरे घर पर रहते हैं। इधर इन्वेस्टिगेशन के दौरान जॉनी को क्राइम सीन पर फुटप्रिंट मिले थे, इसलिए जॉनी उसके फुटप्रिंट ले लेता है जो कि बहुत ही छोटे साइज के थे। तब जॉनी जाकर चार्ली का फुटप्रिंट का साइज ले लेता है, लेकिन वो जब लैब में जाकर चेक करता है तो वो चार्ली के फुटप्रिंट से मैच नहीं होते, जिससे ये साबित हो जाता है कि जैनी का खूनी कोई और ही है। खैर इधर जैनी की लाश को सबसे पहले देखने वाले आदमी को मेघा पकड़ लेती है। वहीं हम देखते कि रात में अनाया एक बर्थडे पार्टी में आती है, जो कि शहर के एमएलए की बेटी का था। लेकिन बर्थडे के बाद एमएलए की बेटी ही गायब हो जाती है, जिसके बाद वहाँ पर मेघा अपनी टीम के साथ पहुँचती है। जॉनी भी क्राइम सीन पर पहुँच जाता है और वहाँ पर अपनी जांच शुरू करता है। वहीं जॉनी देखता है कि यहाँ पर तो खून पड़ा है और वो उसे अपने पास रख लेता है जांच के तौर पर। खैर अब आगे जॉनी ऑफिसर और मेघा को बताता है कि उसने मर्डर सीन पर मिले फुटप्रिंट की जांच की, लेकिन वो फुटप्रिंट चार्ली के फुटप्रिंट से मैच नहीं हुए। फिर वो बताता है कि ये सब मर्डर जो कर रहा है वो 10 से 12 साल का एक छोटा बच्चा है, जो सुनकर सब लोग चौंक जाते हैं। इसके बाद मेघा जस्सू पहाड़ी से पूछताछ करती है। तब वो बताता है कि वो सुबह पाँच बजे अपना काम कर रहा था, तब उसने देखा कि कोई दीवार के उस पार से छोटी बच्ची को इस तरफ फेंकने की कोशिश कर रहा था। ये देखकर उसने दीवार के उस पार देखा तो एक छोटा बच्चा दिखाई दिया जो लाश को वहीं फेंक कर चला गया। अब ये सुनने के बाद मेघा इस आदमी की मदद से उस छोटे बच्चे का स्केच बनवाती है, जिसके बाद पुलिस उसे पूरे मीडिया में सर्कुलेट करवा देती है। फिर एक दिन मेघा के पास बाल सुधार केंद्र से कॉल आता है, जिसमें वहाँ का एक आदमी उसे बताता है कि जिस लड़के को आप लोग ढूंढ रहे हैं उसका नाम रोहन है। रोहन तीन साल पहले इस बाल सुधार केंद्र में आया था, जिसने अपने माता पिता को मार डाला था, जिसके कारण उसे यहाँ भेज दिया गया, लेकिन वो तीन महीने पहले यहाँ से भाग गया। अब ये सुनकर मेघा पूरे मीडिया को असली किलर के बारे में बता देती है। खैर अब अगले दिन हम देखते हैं कि अनाया थेरेपी सेशन के लिए रंजना के घर तो आती है, पर वो उसे बिना बताए कहीं और चली जाती है। तो रंजना ये बात मेघा को कॉल करके बताती है, जिसके बाद मेघा अनाया को हर जगह ढूंढती है और फिर अनाया उसे पार्क में उसी किलर रोहन के साथ खेलती हुई मिलती है, जिसके बाद मेघा रोहन को तो अरेस्ट कर लेती है और वहीं पर मेघा को एमएलए की बेटी की लाश भी मिल जाती है। अब इसके बाद मेघा रोहन को सभी छोटी बच्चियों की फोटो दिखाती है और उससे पूछती है कि तुमने इन बच्चियों को क्यों मारा, लेकिन रोहन तो कुछ भी जवाब नहीं देता और वो उल्टा चिल्लाने लगता है। इधर जोनी ये सब देख रहा था और उसे लगता है कि रोहन इन सब मर्डर के पीछे नहीं है। साथ ही वो ये भी नोटिस करता है कि रोहन लेफ्टी नहीं है और किलर लेफ्टी था, जिसके बाद वो यही बात मेघा को बताता है, जो सुनकर मेघा उस पर भड़क जाती है कि मैंने मीडिया में ये बात फैला दी है कि रोहन ही किलर है और अब तुम ये बात कर रहे हो। इसी बीच पुलिस को एक बिंदिया नाम की लड़की की गायब होने की खबर मिलती है, जिससे जॉनी को यकीन हो जाता है कि रोहन किलर नहीं है। खैर इसके बाद मेघा रोहन से सच उगलवाने के लिए साइकेट्रिस्ट रंजना से मदद लेती है और रंजना रोहन के पास आती है। वो उससे लड़कियों की फोटो दिखाकर उससे उनके बारे में पूछती है, जिस पर रोहन बताता है कि उसे एक छोटी बच्ची की आवाज सुनाई देती है और वो बच्ची उसे जो कहती है वो वही करता है, हालांकि अब उसे कुछ भी याद नहीं। इधर हम देखते हैं कि जिस बिंदिया नाम की बच्ची के गायब होने की खबर मिली थी उसे अनाया ही कहीं लेकर जा रही थी। इसके कुछ टाइम बाद अनाया की यही फुटेज पूरे सोशल मीडिया पर वायरल हो जाती है, यानी अब तक जो भी मर्डर हो रहे थे वो अनाया ही कर रही थी, सबको तो ऐसा ही लगता है। अब जैसे ये बात मेघा को पता चलती है तो वो तुरंत अनाया के स्कूल पहुंच जाती है, जहां मेघा को अनाया की टीचर बताती है कि अनाया तो कई दिनों से स्कूल नहीं आ रही है। ये सुनकर तो मेघा के होश उड़ जाते हैं। इसके बाद मेघा के सीनियर दूसरे पुलिस ऑफिसर को ये केस सौंप देते हैं और वो कहते हैं कि तुमसे ये केस सॉल्व नहीं हो पाएगा, इसलिए तुम दोनों को सस्पेंड किया जाता है, जिससे जॉनी की भी नौकरी चली जाती है क्योंकि इन दोनों ने गलत इंसान को पकड़ लिया था।
और असली कातिल अभी भी बाहर घूम रहा था। साथ ही मेघा के सर मेघा के घर के बाहर भी दो पुलिस वाले तैनात कर देते हैं ताकि मेघा अपनी भांजी की मदद न कर पाए। वहीं अब इस केस को मिस्टर दत्ता को सौंप दिया जाता है, जो कि मेघा को जरा भी पसंद नहीं करता था। इधर जॉनी सस्पेंड होने के बावजूद इस केस की जांच में लगा होता है, जहां उसे बिंदिया की लाश मिल जाती है। फिर जॉनी पुलिस को एक अनजान आदमी बनकर लाश की खबर देता है और खुद मेघा से मिलने उसके घर आ जाता है, जहां पुलिस की टीम बाहर तैनात थी। तब ये देखकर जॉनी पुलिस की नजरों से छुपकर मेघा से मिलता है और उसे बताता है कि अनाया निर्दोष है। वो कहता है कि अनाया जिस फुटेज में है वो एक सीसीटीवी फुटेज है, यानी किसी ने जानबूझकर वो वीडियो वायरल की थी ताकि किलर से सबका ध्यान हट जाए। जॉनी ने बिंदिया की बॉडी की जांच भी की थी तो वो बताता है कि बिंदिया के हाथ पर किसी बड़े आदमी के काटने के निशान थे, यानी इन सबके पीछे कोई आदमी है और अब तक जितने भी मर्डर हुए हैं वो उसने ही बच्चों से करवाए हैं, लेकिन इस बार उसने बिंदिया को खुद मारा है। फिर जॉनी कहता है कि अनाया जिस वीडियो में थी उसने वहाँ की इन्वेस्टिगेशन की है और वहीं पर सारी बच्चे को मारा गया है। वहाँ पर जॉनी को जांच करते समय कुछ ब्लड सैंपल भी मिले थे। अब इसी बीच जॉनी की नजर अनाया की ड्राइंग पर जाती है, जिससे जॉनी को पता चल जाता है कि अनाया कहाँ गई है। इसके बाद मेघा और अनाया पुलिस से बचकर एक जगह पहुँचते हैं, जहाँ हम देखते हैं कि अनाया अपने पिता अभय के साथ थी। असल में अभय ने एक घर ले रखा था जिसके बारे में किसी को भी पता नहीं था और पिछले एक साल से अनाया और अभय मिल रहे थे। मेघा अनाया को अभय के साथ देखकर बहुत गुस्सा हो जाती है। तब अभय उसे बताता है कि वो टीवी पर अनाया को देखकर बहुत डर गया था और उसे डर था कि वो खूनी कहीं अनाया को भी न मार दे, इसलिए वो उसे अपने घर ले आया। तब जॉनी और मेघा अनाया से पूछताछ करते हैं, जहां अनाया उन्हें बताती है कि उसे एक बच्ची की आवाज सुनाई देती है और वो जो उसे कहती है वो वही करती है, लेकिन उसे आवाज कहाँ से आती है ये उसे याद नहीं। अब ये सुनकर मेघा कांस्टेबल राव को कॉल लगाती है और उसे शहर के आसपास से ऐसे ही केसेस के बारे में पता करने के लिए कहती है। तब मिस्टर राव पता करके बताते हैं कि पाँच साल पहले ऋषिकेश में सेम ऐसे केसेस हुए थे और वहाँ पर भी किलर बच्चियों को जन्मदिन के दिन मार देता था। अब ये सुनने के बाद मेघा और जॉनी मिस्टर राव के साथ ऋषिकेश के लिए निकलते हैं और ऋषिकेश पहुंचकर जॉनी अपने Forensic एक्सपर्ट डॉक्टर सोलंकी से मिलता है। वहीं मेघा और मिस्टर राव ऋषिकेश में होने वाले मर्डर केस की जांच में लग जाते हैं और उन मर्डर से जुड़े सारे एविडेंस को इकट्ठा करके जॉनी को दे देते हैं। इसके बाद जॉनी उन एविडेंस की अच्छे से जांच करता है और जांच के दौरान ही जॉनी को एक बॉडी से बाइट के निशान मिलते हैं, जैसा पिछली बार बिंदिया की बॉडी पर मिले थे और इन दोनों की बाइट का डीएनए मैच कर रहा था, लेकिन निशान तो अलग अलग थे। अब ये जानकर डॉक्टर सोलंकी जॉनी से एफडीपी करने को कहते हैं। एफडीपी के जरिए किसी भी इंसान की उम्र का पता लगाया जा सकता है, साथ ही उससे उसकी आंखों का रंग, बाल का रंग और चेहरे का स्ट्रक्चर भी पता लग सकता है। जिसके बाद जॉनी उस किलर का डीएनए लेकर एफडीपी कर देता है। इधर मेघा और मिस्टर राव ऋषिकेश के सभी स्कूल में जाते हैं और वहाँ उन सभी बच्चियों की इन्फॉर्मेशन निकालते हैं जिन्हें किलर ने पाँच साल पहले मार दिया था। अब पूछताछ के दौरान मेघा को पता चलता है कि एक बच्ची डिप्रेशन में थी, जिसके कारण उसे एक साइकेट्रिस्ट के पास ले जाते थे जिसका नाम रमेश गुप्ता था और वो उसी स्कूल में काउंसलिंग देते हैं जिस स्कूल में उनकी बेटी पढ़ती थी। आगे वो औरत बता दे कि पाँच साल पहले रमेश गुप्ता को कैंसर हो गया था, जिसके कारण उन्होंने रिजाइन दे दिया अब ये सुनकर मेघा तुरंत डॉक्टर रमेश गुप्ता के घर जाती है, लेकिन वहाँ ताला लगा हुआ था। तब वहाँ पर एक लेडी से पूछने पर उन्हें पता चलता है कि डॉक्टर रमेश का दुनिया में कोई भी नहीं था, इसलिए उन्होंने शशि नाम के एक बच्चे को अडॉप्ट कर लिया था। लेकिन कुछ साल बाद जब डॉक्टर रमेश गुप्ता के कैंसर के बारे में उसे पता चला तो उसकी दिमागी हालत खराब हो गई और फिर उसने आत्महत्या कर ली। वहीं रमेश जी भी फिर कहीं चले गए, जिसके बारे में किसी को नहीं पता। मेघा उस औरत से पूछती है कि शशि की मौत कैसे हुई थी, तो वो औरत उसे बताती है कि उसने ट्रेन के आगे आकर अपनी जान दे दी थी। अब ऋषिकेश में हुए मर्डर और शशि के मर्डर में एक बात कॉमन थी कि सभी की लाश ट्रेन की पटरी पर मिली थी और शशि का चेहरा इतनी खराब हालत में मिला था कि उसे पहचानना काफी मुश्किल था। अब ये सारी बात मेघा जॉनी को बताती है और इन दोनों को ही शक डॉक्टर रमेश गुप्ता पर जाता है कि उसने अपने बेटे और बाकी बच्चे को मारा होगा। इसके बाद मेघा और जॉनी स्कूल जाते हैं, जहाँ से उन्हें डॉक्टर रमेश गुप्ता की फोटो मिलती है और डॉक्टर रमेश गुप्ता कोई और नहीं बल्कि रंजना के पेशेंट थे, जो रंजना के साथ ही उसके घर पर रह रहे थे। अब ये जानकर मेघा और जॉनी तुरंत मसूरी के लिए निकलते हैं। इधर हम देखते कि अचानक से अनाया को मिर्गी के दौरे पड़ने लगते हैं, इसलिए अभय तुरंत डॉक्टर रंजना को कॉल करता है और उसे उस जगह का एड्रेस देकर घर आने के लिए कहता है। अब आज अनाया का जन्मदिन भी था और डॉक्टर रंजना निकलने से पहले अपने पेशेंट रमेश गुप्ता को बता देती है कि अनाया को मिर्गी के दौरे पड़े हैं, इसलिए वो उसे देखने जा रही है। साथ ही वो रमेश गुप्ता को ये भी बता देती है कि आज अनाया का बर्थडे है। फिर थोड़ी देर बाद मेघा और जॉनी रंजना के घर पहुंचते हैं, जहां हम देखते कि डॉक्टर रमेश गुप्ता तो वही रूम में बैठे हुए हैं। इसी बीच जॉनी के पास डॉक्टर सोलंकी एफडीपी टेस्ट की रिजल्ट भेजते हैं, जिसे देखकर जॉनी और मेघा के तो होश उड़ जाते हैं। असल में वो डीएनए किसी और का नहीं बल्कि रमेश गुप्ता के बेटे शशि का ही था। जिसके बाद मेघा जब एफडीपी द्वारा भेजी गई फोटो को ध्यान से देखती है तो उसे पता चलता है कि शशि कोई और नहीं बल्कि डॉक्टर रंजना है। यानी अब तक ये लोग जिस किलर को ढूंढ रहे थे वो उनके सामने ही मौजूद था और वो भी औरत के रूप में, जिसने अपनी पूरी आइडेंटिटी ही चेंज कर ली। साथ ही यहाँ पर हमें यह भी पता चलता है कि शशि कोई और नहीं वही लड़का था जो हमें मूवी की शुरुआत में दिखाया गया था, जिसका पिता उसे मार रहा था। उस रात शशि ने अपनी बहन और पिता को मार दिया था, जिसके बाद उसे जेल हो गई और वहाँ से डॉक्टर रमेश ने उसे अडॉप्ट कर लिया था। डॉक्टर रमेश ने शशि को अपने बेटे की तरह पाला, जिसके बाद रमेश ने शशि को चाइल्ड साइकेट्रिस्ट बना दिया। लेकिन कुछ साल बाद रमेश को कैंसर हो गया और जब ये बात शशि को पता चली कि अब कुछ दिनों में उसके पिता मरने वाले हैं, तो ये जानकर वो बहुत दुखी हो गया। उसे लगने लगा कि फिर से उसके पिता का प्यार उससे छिन जाएगा। यही सब सोचकर शशि को बाकी बच्चियों को देखकर जलन होने लगी, जिनके पिता अपनी बच्चियों से प्यार करते थे, और ये देखकर शशि को अपनी बहन की याद आती थी। इसी जलन में शशि उन बच्चियों को मारने लगा। हालांकि इसी बीच रमेश का कैंसर भी ठीक हो गया, जिससे उसे लगने लगा कि उसने बच्चे को मारा है, इसलिए उसके पिता का कैंसर ठीक हुआ है, इसलिए उसने बच्चे को मारना बंद कर दिया था। साथ ही हमें पता चलता है कि शशि ने सबसे पहले जिस बच्चे का मर्डर किया था वो कोई और नहीं, बल्कि अनाया की बहन ही थी, जिसे अभय की फैमिली आज तक एक एक्सीडेंट समझ रहे थे। खैर, डॉक्टर रमेश जॉनी और मेघा को बताता है कि जब शशि को पता चला कि उसे फिर से कैंसर हो गया है तो वो फिर उनके पास आया और वो लोग ऋषिकेश छोड़कर मसूरी में रहने लगे और अब वो फिर से बच्चे को मारने लगा, क्योंकि उसे लगता है कि जैसे उसने पिछली बार बच्चे को मारा था तो रमेश ठीक हो गया था तो शायद दोबारा बच्चे को मारने से रमेश फिर ठीक हो जाए। रमेश कहता है कि मुझे इन सब बारे में पता तो था, लेकिन मैं चाहकर भी शशि को रोक नहीं पा रहा। अब ये सब सुनकर मेघा और जॉनी शॉक्ड हो जाते हैं। इधर शशि अनाया के घर पहुंच जाता है और सीधा अभय पर चाकू लेकर हमला कर देता है। इसके बाद शशि अनाया के पास जाता है और एक छोटी बच्चे की आवाज निकालता है। तब आवाज सुनकर अनाया हिप्नोटाइज हो जाती है, यानी उसने रोहन को भी ऐसे हिप्नोटाइज करके उससे मर्डर करवाए थे। खैर, अब इसके बाद शशि अनाया को अपने साथ एक जगह पर लेकर आती है और ये शशि के पहले पिता का घर था, जहाँ उसके पिता उसे मारते थे। अब यहाँ पर शशि अनाया को मारने की तैयारी करने लगती है कि तभी वहाँ पर मेघा और जॉनी पहुँच जाते हैं, लेकिन तभी एक रूम में जैसे ही मेघा आती है तो वहाँ पर शशि उस पर हमला करके जख्मी कर देती है। इधर जॉनी को अनाया बेहोशी की हालत में मिल जाती है। तभी हम देखते कि शशि जैसे ही मेघा को मारने वाली है, वहाँ पर जॉनी आता है और शशि को शूट कर देता है, जिससे उसकी वहीं पर मौत हो जाती है। और फिर ये मर्डर मिस्ट्री सॉल्व होने के साथ ही ये मूवी यहीं पर खत्म होती है। दोस्तों, आपको ये मूवी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताइएगा और इसके अलावा आप कौन सी मूवी का एक्सप्लेनेशन चाहते हैं वो भी कमेंट कीजिएगा। बाकी अगर आपको हाल ही में ये कमाल की मूवी देखनी है तो आप ये वीडियो देख लीजिए।